हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F14 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन हीट होता है यानी कि गर्म होता है आपका मोबाइल फ़ोन, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको सबसे पहले ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, ठीक है। आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन हीट करता है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ना कुछ बातों का और भी ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों, कभी भी आप अपने मोबाइल फ़ोन को चार्ज करते हैं तो आपको अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए हमेशा अपने मोबाइल फ़ोन का मोबाइल फ़ोन के साथ वाला ओरिजिनल चार्जर आपको यूज़ करना है, ठीक है। कभी कभार ऐसा होता है ना कि हम किसी भी दूसरे फ़ोन का चार्जर यूज़ कर लेते हैं तो इससे हमारा फ़ोन जो है ना वो हीट होता है, ठीक है ना। क्योंकि देखिए दूसरे फ़ोन का जो चार्जर होता है वो हमारे मोबाइल फ़ोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब दोस्तों एक चीज़ और ध्यान रखनी है, कभी भी आप अपने मोबाइल फ़ोन को चार्जिंग पे लगाते हैं तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को चार्जिंग पे लगा के अपने फ़ोन को इस्तेमाल नहीं करना है। काफ़ी सारे लोग जो है ना अपने फ़ोन को चार्जिंग पर लगा के अपने फ़ोन को इस्तेमाल करते हैं, जिसके कारण भी मोबाइल फ़ोन जो है हीट होता है, ठीक है ना। इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लग पाता है कि अपडेट आया हुआ है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर ना कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। अब इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे टैप करना है। अब दोस्तों इसके अंदर आपको जो है ना ये डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको कुछ बातें और भी बताता हूँ। देखिए दोस्तों आपके फ़ोन की जो ब्राइटनेस होती है ना, इस ब्राइटनेस को आपको फुल नहीं रखना है। ये ब्राइटनेस जो है फुल रखने से भी हमारा मोबाइल फ़ोन जो है हीट करता है, तो आपको इस ब्राइटनेस को उतना ही रखना है जितनी ज़रूरत है, फालतू में इसे बढ़ा के नहीं रखना है, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ना कुछ बातें और भी ध्यान रखनी है। कभी भी आप अपने फ़ोन को कंटिन्यू कंटिन्यू काफ़ी देर तक यानी कि दो तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे यूज़ करते हैं तो इससे भी हमारा फ़ोन हीट करता है, ठीक है ना। छोटी छोटी बातों का भी आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों सबसे आखिरी प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं कोई भी, तब आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है, आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पर टैप करना है।
इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताया सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपके फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपका फ़ोन हीट कर रहा है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से आपका मोबाइल फ़ोन हीट कर रहा है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपका प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।